अस्सलाम वालेकुम and hi everyone, welcome to Bright Simple English. आज मैं आपको इस वीडियो में Hand Emoji के मीनिंग एंड यूजेस के बारे में बताऊंगी, जिससे आपको उन इमोजीज़ को चैटिंग करते वक्त कब यूज़ करना चाहिए वो पता चले। तो सबसे पहले जो Hand Emoji है वो है ओपन हैंड्स। जब आपको किसी से अफेक्शन होता है तो वो बताने के लिए इस emoji का यूज़ किया जाता है। जब आपको किसी के गले लगने का मन हो तो उसको बताने के लिए भी इस emoji का यूज़ किया जाता है। इस emoji को हैंड शेक emoji कहते हैं। जब आप किसी से मिलते हैं या फिर बाय बोलते हैं या फिर कोई डील फाइनल होती है तो उसको बताने के लिए इस emoji का यूज़ किया जाता है। इसको थम्स अप साइन कहते हैं। जब आप किसी की बात से सहमत होते हैं या फिर आपको किसी की बात सही लगती है तो उस वक्त इस emoji का यूज़ किया जाता है। इस emoji को थम्स डाउन साइन कहते हैं। जब आप किसी की बात से सहमत नहीं होते हैं तो उसको बताने के लिए इस emoji का यूज़ किया जाता है। इसको फिस्ट Hand Emoji कहते हैं। इसका यूज़ हम पंच मारने के लिए करते हैं और अगर दोस्तों के बीच कोई डील फाइनल हुई है तो उसको बताने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। इसको रेज्ड फिस्ट emoji कहते हैं। जब आप किसी के साथ खड़े होते हैं या फिर उसकी हिम्मत बढ़ाना चाहते हैं तो उस वक्त इस emoji का यूज़ कर सकते हैं। इसको फिस्ट पॉइंटिंग राइट emoji कहते हैं। जब आप अपने दोस्तों को मुबारकबाद देना चाहते हैं तो उस वक्त इस emoji का यूज़ करें। इस emoji को हैंड विद क्रॉस्ड फिंगर्स कहते हैं। इस emoji को हम प्रॉमिस करने के लिए यूज़ करते हैं और अगर आप किसी को गुड लक विश करना चाहते हैं तो उस वक्त भी इस emoji का यूज़ किया जाता है। इसको विक्ट्री Hand Emoji कहते हैं। इसका मतलब होता है सिंबल ऑफ पीस या फिर आपकी जीत हुई है, इसको बताने के लिए भी इस emoji का यूज़ किया जाता है। इसको I love you gesture emoji कहते हैं। जब आप किसी को पॉजिटिव मैसेज देना चाहते हैं या फिर I love you कहना चाहते हैं तो उस वक्त इस emoji का यूज़ किया जाता है। इसको sign of the horns emoji कहते हैं। जब आप किसी के फ़ैन होते हैं तो ये बताने के लिए इस emoji का यूज़ किया जाता है। इस emoji को अक्सर पार्टीज़ और कॉन्सर्ट्स में यूज़ करते हैं। इस emoji को left pointing backhand index कहते हैं। अगर आपको किसी को लेफ़्ट डायरेक्शन में किसी इम्पॉर्टेंट मैसेज के बारे में बताना हो तो उस वक्त इस emoji का यूज़ करें। इसको हम right pointing backhand index emoji कहते हैं। अगर आपको किसी को राइट डायरेक्शन में किसी इम्पॉर्टेंट मैसेज के बारे में बताना हो तो उस वक्त इस emoji का यूज़ करें। इसको डाउन पॉइंटिंग बैकहैंड इंडेक्स कहते हैं। अगर आपको किसी को कहना हो कि मैसेज में नीचे देखो तो वहाँ पर इस emoji का यूज़ कर सकते हैं।
इसको raised hand with fingers splayed कहते हैं। अगर आपको किसी से कहना हो मेरे करीब मत आओ, रुक जाओ, तो वहाँ पर इस emoji का यूज़ कर सकते हैं। इसको call me hand sign emoji कहते हैं। जब आप किसी से कहना चाहते हो मुझे कॉल करना या फिर मैं तुम्हें कॉल करूँगी, तो वहाँ पर इस emoji का यूज़ कर सकते हैं। इसको राइटिंग Hand Emoji कहते हैं। जब आप किसी से कहना चाहते हो कि मैं कुछ लिख रही हूँ या फिर मुझे कुछ लिख कर दो, तो वहाँ पर इस emoji का यूज़ करें। इसको palms together facing up emoji कहते हैं। जब आपको किसी से कुछ पैसे उधार मांगने हो तो ये बताने के लिए इस emoji का यूज़ कर सकते हैं। इसको person raising both hands in celebration emoji कहते हैं। जब आप पार्टी कर रहे होते हैं या फिर बहुत ही ज़्यादा खुश होकर डांस कर रहे होते हैं तो ये बताने के लिए इस emoji का यूज़ कर सकते हैं। इसको क्लैपिंग हैंड साइन emoji कहते हैं। जब किसी ने बहुत अच्छा काम किया होता है और आप उनको अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो वहाँ पर इस emoji का यूज़ कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो like share Subscribe करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं नए यूज़फुल इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Till then take care, thanks for watching.